नमस्का दोस्तों मेरे चलमा आपका स्वागत है जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं सिस्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आज की मेरी रेसिपी है कॉन मूली ढोकला बनाने के लिए मैं लूँगी आदा कप कॉन उबला हुआ पॉना कप दही एक कप सोजी रवा और एक कप मूली के पत्ते बारिक काटके दो लिया है इनू एक कपी सबसे पहले मैं एक बर्तन लूँगी उसमा सूजी डालूँगी उसके बाद में डालूँगी दही दही एक दम से खटा नहीं है उसको हम अच्छी तरह से मिला लंगे अभी मेरी सूजी और दही मिलाके हो गया मैं इसको पंदर मिनट रखूंगी इसको मैं डखके रख दूंगी पंदर मिनट अभी पंदर मिनट हो चुके है इसको मैं एक बार अच्छे से हिला लूँगी मेरी सूजी जो हो फूख के देखे इतने अच्छा होगी अभी इसमें कॉर्ण डालूँगी उबले हुए और जो मैंने मूली के पत्ते अच्छे साप करके बारी काटा था अभी मैं यह साब मिक्स कर लूँगे अच्छे से अच्छे से कितने अच्छा दिख रहा है कि और यह मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी थोड़ा सा बेटर को पतला करना है कर दो कि अच्छा इस यह अच्छा है कर दो कर दो करना है अच्छे से फेट लगे जो हमारे मक्के हैं हरी सबची है मूली की पत्ते सूजी में अच्छी तरह से मिल जाए यह देखे बटर को इतना पपला नहीं करना है अभी मैं इसमें नमग मिलाओंगी मैंने एक चम्बस नमग मिलाया है आप लोग अपना स्वादा दुशार मिलाएं इसको भी अच्छे से मिला लगे अच्छे से फेटना है हमको आप लोग ऐसे ढुकले एक बार बार बनाएंगे बहुत टेस्टी होते हैं मैं इन्हों डाल रहे हूं ग्रीन वाला लीजिए फूरा प्रकेट डालोंगी फिर उसको अच्छे से फेट लेंगे अच्छे से फूप गया है अई मैं एक बतन लिया है अलमीनियम का अभी मैं इस में थूड़ा सा तेल डालोंगी उसको पूरा अच्छे से लगा लोंगी अभी मैं पुरे बतन में तेल लगा लिया हैं अब बटर को इसमें डालोंगी अब गबे में डाल दिया है अब बटर लिया है कि इसमें पाइन डालेंगे चार गिलास इस्ट्रीम करने के लिए अब चार गिलास पाइन डालोंगी मैंने गैस फास्ट किया है इसको थोड़ा वाल लाने देते हैं पानी को थोड़ा उबलने देते हैं मैंने इसके धक्कन में एक कॉटन का कपड़ा लिया है उसको बांद के अशे हम लोग ढग देंगे जो कि बाहर भाप ना आए अभी मेरा पानी गरम हो चुका है मैं डखकर निकाल के बतन को अंदर डालोंगी और इसको अच्छी तरह से हम धक देंगे और इसको हमको फास्ट गैस में 25 मिनट तक भाप में पकाना है अभी मैं डखकन को निकाल के देखूंगी ऐसा बना हमारा ढूपला एक चाकु लेंगे लंबा नौकोला बीच में हम ऐसे डाल के देखांगे देखेंगे हमारा ढूपला बन चुका है अभी मैं ग्रैस बन कर दूँगी इसको मैं हन्दा होने दूँगी मैं करूंगी तड़के की तैयारी अभी मैं एक कडाई लिया है उसमे मैं डालोंगी तेल दो चम्मच अभी तेल करम हो चुका है मैं उसमे डालोंगी एक चम्मच राई उसको अच्छे जिपोनने देंगे अभी मैं दोकले को एक कट लगा लेंगे अच्छे से जैसे आप लोग काटना वैसे काटे अभी मैं जो तड़का बनाया है उसमें डालोंगी मैं और मैं इसको अच्छे से फैला लोंगी यह देखिए हमारा ढूपला रडी हो गया है अभी तयार हो गया है मेरा कौन मूली ढूपला यह देखिए मेरा ढूपला कितना जालीदार बना हो और कितना स्पंची बना है आप लोग मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें जो पहली बार देख रहे हैं सस्क्राइब करें आप लोग मेरे वीडियो करें